Hi guys welcome to my channel. तो गाइस स्वागत है आपका Archana Fashion Designer में। तो आप लोग कैसे हैं ये बताइए सबसे पहले। आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो गाइस आप लोग मेरे पैटर्न्स, मेरे बनाई डिज़ाइंस को काफ़ी सारा पसंद कर रहे हैं, तो इसीलिए मेरे आप लोग पसंद कर रहे हैं तो मेरा मन करता है कि आप लोगों के लिए कुछ बहुत ही अच्छा अच्छा लेकर आऊँ। तो इसलिए एक सिलाई का पैटर्न लेकर आई हूँ और छः सिलाइयों में तो ये कंप्लीट होता है, ठीक है। बिगनर्स भी इसको आराम से बना सकते हैं और डिज़ाइन सिर्फ एक सिलाई पे पड़ेगा। बहुत सिंपल, बहुत आसान है। और वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा, comment करके बताया कीजिए आपको वीडियो कैसी लगती है, आप लोग कहाँ से मेरा वीडियो देखते हैं, थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, ठीक है। तो देखिए वीडियो में जाने से पहले आप लोगों से बस मेरी एक ही रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मेरा न्यू चैनल है, सपोर्ट की बहुत ज़रूरत ज़रूरत है। मेरे वीडियोस को share किया कीजिए, आप लोग लाइक किया कीजिए, आप लोग लाइक बिल्कुल भी नहीं करते हैं। तो, तो इस पैटर्न को बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसमें फंदे डालने हैं। फंदे हमें इसमें थ्री के मल्टीपल में डालने हैं, प्लस चार फंदे इसमें एक्स्ट्रा रखने हैं पैटर्न को सेट करने के लिए, ठीक है। डिज़ाइन को सेट करने के लिए नॉर्मल वूल हमने ली है, यहाँ पे देख सकते हैं आप दस नंबर की सलाइयाँ ली हैं। तो डिज़ाइन की हमारी ये फर्स्ट रो है, तो देखिए फर्स्ट रो फ्रंट साइड से है। तो पहला फंदा देखिए हम इस तरह से स्लिप करेंगे। नेक्स्ट फर्स्ट रो जो है हम पूरी सीधी बनाते हुए कंप्लीट करेंगे, देखिए इस तरह से। ऑल्सो गाइस मैं आपको ना इंस्टा पे भी मिल जाऊंगी, तो इंस्टाग्राम जो का जो लिंक है वो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, आप एक बार चेकआउट कर लीजिएगा। वहाँ पे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स जो है मुझसे बात करते हैं। आप लोग मुझसे कुछ भी सीखना चाहते हैं तो वहाँ पे मुझे फ़ोटो भेज सकते हैं, वहाँ पे आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। तो देखिए फर्स्ट रो हमने पूरी सीधी बना ली। अब पैटर्न की सेकंड रो है रॉन्ग साइड से, तो देखिए इसको किस तरह से बनाना है। धागा इस तरह से स्लिप करेंगे और सभी फंदों को उल्टा बनाते हुए पूरी लाइन को जो है हम कंप्लीट करेंगे। तो है ना ये सिंपल बिल्कुल। आप लोग जो न्यू न्यू देख रहे हैं मेरी वीडियो, आपको बताइए कैसी लग रही है ये। यहाँ तक तो आपको समझ में आ ही गया होगा, बहुत आसान है। अब देखिए थर्ड रो डिज़ाइन की, पहला फंदा स्लिप कर लेंगे। फर्स्ट रो की तरह ही तीसरी सिलाई भी बनाई जाएगी। देखिए इस तरह से पूरी लाइन जो है हम सीधी बना के कंप्लीट करेंगे। उम्मीद कर सकती हूँ कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा।
ये देखिए, तीन सिलाई हमने यहाँ पे कंप्लीट कर ली। अब देखिए फोर्थ साइड से आ गई, रॉन्ग साइड से, तो फोर्थ सिलाई है ये हमारी, इसको थोड़ा सा देखिएगा। वैसे तो ये भी बहुत सिंपल है, पहला फंदा तो स्लिप कर लेंगे, दूसरा फंदा हम उल्टा बना लेंगे इस तरह से। अब बाकी के फंदों को हम उल्टा बनाएंगे, लेकिन बस थोड़ा सा, वैसे हम एक बार धागा लपेट के बनाते हैं, इस बार हम देखिए वन टू, दो बार धागा लपेटते हुए उल्टा बनाएंगे। देखिए one two one two one two, ये देखिए, क्योंकि हमने यहाँ पे दो फंदे सिंपल उल्टे बनाए थे, तो यहाँ पे हम नॉर्मली एक बार धागा लपेटते हुए उल्टे बना लेंगे इन दो फंदों को। चार सिलाइयाँ हमने कंप्लीट कर ली हैं। अब पांचवी सिलाई, बस इस सिलाई को आप ध्यान से देख लीजिएगा। पहला फंदा स्लिप करेंगे, दूसरा फंदा हम सीधा बनाएंगे। अब देखो तीन फंदे इसमें हम इस तरह से खोल देंगे। अब इन तीनों फंदों को हम इस सिलाई पे ले लेंगे, ठीक है। अब धागा अपनी तरफ लेके आएंगे और तीन फंदों से ही हम तीन फंदे बनाएंगे। कैसे, देखिए वन टू, धागा लपेटा टू, देखो तीन, ठीक। फिर देखो तीन फंदे खोलेंगे, इधर लेके आएंगे। अब देखो तीन से तीन बनाएंगे। देखिए वन हमने बना लिया, दूसरा तो ये धागा लपेटा हुआ हो गया, एक बार और उल्टा बना लेंगे तीन, ठीक। अब देखिए वन टू थ्री, इस तरह से वन टू, ये देखिएगा थ्री, धागा पीछे एक फंदा सीधा, एज स्टिच को भी सीधा बना लेंगे। तो देखिए ये हमारी हो गई पांच सिलाइयाँ। अब छठवीं सिलाई एज यूजुअल जैसे बिगनर्स बनाते हैं, बिगनर्स के लिए बनानी चाहिए। पहला फंदा स्लिप करके सभी फंदों को एक एक करके उल्टा बना लेंगे। देखिए इस तरह से।
तो ये जो छह सिलाइयाँ हमने अभी अभी बनाई हैं, इनको आपको बार बार बस रिपीट करते हुए जाना है, ठीक है? पैटर्न की शुरुआत हम फिर से वही करेंगे। यहाँ से पहली सिलाई सीधी बनाएँगे, दूसरी सिलाई उल्टी बनाएँगे, तीसरी सिलाई सीधी बनाएँगे, चौथी सिलाई दो फंदे यहाँ पे उल्टे बनाते हुए यहाँ तक सभी फंदों को दो बार धागा लपेटते हुए उल्टे बनाएँगे, फिर दो फंदे ये उल्टे बनाएँगे। पांचवी सिलाई दो फंदे के सीधे बनाएँगे, फिर तीन का तीन तीन का तीन, दो फंदे सीधे। छठवीं सिलाई पूरी उल्टी बना के फिर से हम यहीं पे आ जाएँगे रिपीटेशन पे, ठीक है? बाकी आप वीडियो को दोबारा वापस शुरुआत से देख लीजिएगा रिवाइंड करके, और अगर आपको लगता है मैं बहुत फास्ट समझा रही हूँ तो आप वीडियो को स्लो करके देख लीजिएगा। वीडियो की स्पीड जो है सेटिंग में जाके स्लो कर लीजिएगा तो उससे भी आप देख सकते हैं, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है? तो ये देखिएगा, जब आप इस पैटर्न को किसी बड़े प्रोजेक्ट में बनाएँगे ना तो ये पैटर्न सच में बहुत प्यारा लगेगा और इसको आप ना किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, बच्चे के स्वेटर में, बड़ों के स्वेटर में, जेंट्स स्वेटर में, लेडीज़ स्वेटर में, किसी भी प्रोजेक्ट में इसका आप में मफलर में, कैप में, किसी में भी डाल सकते हैं। देखिए यहाँ पे ये मैंने पैटर्न बनाया है, कितना खूबसूरत एकदम से थ्री डी लुक आ रहा है, ऐसा लग रहा है एकदम से। ये देखिए गांठ एकदम से उभरी उभरी सी बहुत सुंदर आ रही है, है ना। फ्रंट साइड से देखिए इस तरह से और रॉन्ग साइड से इस तरह से दिखता है ये। ये देखिए, आप इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ इंस्टा पे share कीजिएगा, comment करके बताइएगा कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा, आप कहाँ से मेरा वीडियो देख रहे हैं, आपका फेवरेट कलर कौन सा है, ऊन में यानी कि वूल में आपका फेवरेट कलर कौन सा है, मुझे comment करके ज़रूर बताया कीजिए। थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है और हमें भी पता चलता है कि आप लोगों को क्या पसंद है क्या नहीं। ऑल्सो गाइज मेरे अदर्स चैनल भी हैं, makeup tutorial का चैनल है, life style, vlogs, skin care, hair care, बाकी काफ़ी सारे वीडियोस मैं वहाँ share करती हूँ, तो आप एक बार उस चैनल को भी विजिट करके देखिएगा। आई आई होप कि आपको वीडियो पसंद आएंगे, वहाँ पे कोई ना कोई आपके मतलब का वीडियो होगा। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। चैनल को पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, और share ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए thank you, bye bye.